It is about time कि थोड़ा सा ये जो news channels हैं, थोड़ा सा उनको और कुछ जिम्मेदारी का I think मेरे ख्याल से सबूत देना चाहिए। जिस तरीके की डिबेट्स होती हैं।
They are functioning only on the basis of TRPs. In a way वो भी मसाला ही बेच रहे हैं, you know, उनको सिर्फ मसाला चाहिए। जो आप डिबेट्स की बात करते हो, वो इंटेलेक्चुअल डिबेट्स नहीं है। किसी आम इंसान को टारगेट करूं या आप बोलो किसी कॉर्पोरेट या किसी बिजनेस मैन को टारगेट करूं तो लोगों को फर्क नहीं पड़ता।
ओके, मैं आपने आपने कहा सोशल मीडिया की आपने बात कही, मैं एक एक आपसे बात पूछना चाहूँगा, मैंने पहले भी हमने इसके बारे में बात करी, क्या आपको लगता है कि इट इज़ अबाउट टाइम कि थोड़ा सा ये जो news channels हैं, थोड़ा सा उनको और कुछ जिम्मेदारी का I think मेरे ख्याल से सबूत देना चाहिए? जिस तरीके की डिबेट्स होती हैं, जिस तरीके के पैनलिस्ट बुलाए जाते हैं कि मतलब आपको भी पता है, हमको भी पता है कि that you know बहुत बहुतों को तो नाम भी नहीं सुने होते हैं, और वो पैनलिस्ट होते हैं और उनकी ओपिनियंस होती हैं, और वो अब मसला क्या है कि वो news channels का रीच इतना ज़्यादा होता है कि वो लोगों को लगने लगता है कि यार शायद यही सच्चाई कहीं है। तो क्या आप, आप आपको लगता है कि that it's about time that the that the news channels they need to be a bit more responsible, और ये जो ऑब्सेशन उनका है कुछ फिल्म इंडस्ट्री को लेकर, स्पेशली उसको पोर्ट्रे करने नेगेटिव लाइट में, maybe it's about time to just just check it ना।
फरीदून भाई, you know, for me the the news <laughs> channels are are entertainment channels now, right? They see they are functioning only on the basis of TRPs. In a way वो भी मसाला ही बेच रहे हैं, you know, उनको सिर्फ मसाला चाहिए। जो आप डिबेट्स की बात करते हो, वो इंटेलेक्चुअल डिबेट्स नहीं है। वो uh, क्या बोलते हैं, वो बिग बॉस का घर है <laughs> in a way, right? All these <laughs> all these news channel debates become like Bigg Boss का घर, you know, जहां uh, मसाला हो, कंट्रोवर्सी हो, हंगामा हो। और you know honestly धीरे धीरे आम जनता को भी अब समझ में आने लगा है, you know, कि uh, ये लोग न्यूज नहीं, ऑल द टाइम न्यूज नहीं बेच रहे, ये लोग entertainment बेच रहे, ये बैकग्राउंड म्यूजिक डाल रहे, ये पैकेजिंग कर रहे, you know, ये uh, क्या कहते हैं, मसाला क्रिएट कर रहे, ड्रामा क्रिएट कर रहे ताकि हंगामा हो। और मैं honestly since the last 48 hours मैंने देखा है थोड़ा बहुत news channels भी मतलब खुशी खुशी से कूद रहे कि Pathaan has broken blockbuster records, Pathaan. तो क्या है उनका लॉजिक क्या है कि इस वक्त Pathaan रिकॉर्ड तोड़ रही है तो Pathaan के बारे में लोगों को ज्यादा जानना है, तो अब Pathaan ने रिकॉर्ड तोड़े तो Pathaan की वाह वाह करते हैं, बिकॉज उससे हमारी भी टीआरपी बढ़ेगी कि हम Pathaan की बात कर रहे हैं। तो Pathaan indirectly इनका भी फायदा कर रहा है, <laughs> इनको भी और धंधा दे रहा है, इनको भी और TRPs दे रहा है। तो ये क्या है, they will go after wherever they see TRPs.
right? It's not like when DD News used to be there and all, or even when initially when the news channels came, where there was reportage, where there was, you know, credibility. I think there are a handful of journalists right now who I would say are credible, and, you know, uh, I follow them. I, I, I like their opinions. You know, uh, Mr. Rajdeep Sardesai is one who I think is pretty, uh, decent, you know, uh, what he says. So, uh, there are quite a few. There's uh, Shiv Aroor, I, I think I like him also. But the point is that uh, most of them right now are actors, right? They on their shows, on their debates, they are also acting. They are also going through a script that they have prepared that suits them at that point. Yeah, uh, but Faridoon, what you're saying is not going to change very easily because क्या है, जब तक उनको कंट्रोवर्सी से टीआरपी मिलेगी वो कंट्रोवर्सी करते रहेंगे। और क्या है, Bollywood is a soft target because मैं आज किसी पार्टी में जाता हूँ, राइट, अगर मैं कहीं किसी से मिला तो 99% जो कॉन्वर्सेशन होती है वो Bollywood को लेके होती है, बिकॉज वो जानते हैं मैं Bollywood से हूँ। वो क्रिकेट की बात 2% करता है, थोड़ी यहाँ वहाँ मौसम की, <laughs> पॉलिटिक्स की। बट अगर सपोज मैं इंडस्ट्री से हूँ भी नहीं, मोस्ट पार्टीज में या गेट टुगेदर्स में कहीं ना कहीं लोग फिल्मों की ही बात करते हैं, बिकॉज जो फिल्में हैं वो मतलब since before independence they are the biggest source of entertainment for our country, right? हम मतलब ये हमारा एक देश है जहां हम स्टार को देख लेते तो हम दीवाने हो जाते हैं। हम शाहरुख सर के घर मन्नत के बाहर और गैलेक्सी के बाहर मतलब लाखों की भीड़ में पहुंच जाते हैं। अमित जी के घर के बाहर लाखों की भीड़ में सालों से पहुंच रहे हैं। ये आप कहाँ देखते हो हॉलीवुड में? थोड़ी हॉलीवुड में टॉम क्रूज के घर के बाहर रोज रोज यू नो लोग भीड़ लगी रहती है। हम हमारे फिल्म स्टार्स को पूछते हैं, उनको एक भगवान मानते हैं, उनको खुदा मानते हैं, उनको सुपर ह्यूमन मानते हैं, राइट? तो अब क्या है फरीदून भाई, जो जब प्यार इतना मिलता है ना तो टारगेट भी फिर Bollywood ही बनता है, बिकॉज उससे न्यूज बढ़े बनेगी, राइट? अगर मैं किसी आम इंसान को टारगेट करूं या आप बोलो किसी कॉर्पोरेट या किसी बिजनेस मैन को टारगेट करूं तो लोगों को फर्क नहीं पड़ता कि सो एंड सो फलाना बिजनेसमैन के साथ ये कंट्रोवर्सी हुई, मेरे को फर्क नहीं पड़ेगा। अरे इंडस्ट्री, फिल्म इंडस्ट्री में किसी के साथ अरे ये हुआ, यू नो, तो it becomes uh, hot gossip, you know. So it, it's a, unfortunately, it's a byproduct of, uh, of the success and fame that Bollywood and the film industry uh, has, you know, amongst the ordinary masses, and, and these news channels and some media, they use that for their own, उनको भी घर चलाना है, उनको भी दाल रोटी पराठा <laughs> कमाना है, तो वो करते हैं। And uh, honestly, I've stopped taking them seriously, and I think a lot of people slowly, slowly, क्या है ना, पैंडेमिक में ना फरीदून, when we were at home stuck in the lockdown and all ना, that time we were, minds were disillusioned, we were scared, uh, we didn't know what was going to happen. That time when these things used to be fed, people used to be more, believe it easier, because they had no, तब इतने न्यूज आ रहे थे हर जगह से हर चीज के बारे में कि घर बैठे बैठे, you know, the क्या बोलते हैं ना, empty, the the idle mind is a devil's workshop, तो वही होता था, राइट? बिकॉज हम सब आइडल वेले घर पे बैठे थे और फिर कोई कुछ बात कहते हम सुन लेते थे, मान लेते थे कि हमारा और कुछ काम नहीं था। लेकिन now since things are open and lockdown is done and you know the world is kind of back to normalcy, I think धीरे धीरे मैं एज आई सेड ना, फोर्टी आवर्स से न्यूज चैनल्स भी चीख चीख के मतलब सेलिब्रेट कर रहे कि Pathaan ब्लॉकबस्टर हो गई। मैंने एक मतलब हर जगह मैंने देखा है कि Pathaan ब्लॉकबस्टर हो गई। सो मतलब दैट्स गुड।